करीब 32 महीने पहले भारत और पाकिस्तान की सीमा पर सटे एक छोटे से गाँव का एक लड़का जो सीमा पार कर पाकिस्तान चला गया था और 32 महीने बाद साबिर, जिस लड़के का नाम, वो वापस भारत लौटा है और अगले एक दो दिन में अपने घर आ जाएगा। दरअसल 24 अक्टूबर 2021 को पश्चिमी राजस्थान के बाड़मेर जिले के सेड़वा क्षेत्र का जानपालिया गाँव, वहाँ का करीब 22-23 साल का एक युवक जिसका नाम साबिर, साबिर भूलवश पाकिस्तान की सीमा में प्रवेश कर गया और उनके परिजनों ने पुलिस थाना में गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाई थी और उसके कुछ दिन बाद उन्होंने बीएसएफ को इस बात की इतला दी और फिर मालूम चला कि साबिर पाकिस्तान चला गया है। इस पूरे मामले को लेकर उनके परिजनों ने हर संभव कोशिश की और साबिर को वापस भारत लाने के लिए जिन नेताओं के पास, जिन विभाग के पास जाना था वहां सब तक गए और आखिर 32 महीने बाद साबिर कल या परसों वापस अपने घर लौटेगा। साबिर वाघा बॉर्डर से भारत में प्रवेश कर चुका है, उसके साथ भारत के चार और अन्य लोग भी हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि साबिर को वापस भारत लाने में कर्नल मानवेंद्र सिंह की अहम भूमिका रही है। इसके अलावा अन्य जनप्रतिनिधियों ने भी कड़ी मेहनत कर पाकिस्तान से साबिर को भारत लाने के लिए मेहनत की। यह भी बता दें कि साबिर के परिजनों ने यह बताया है कि वो मंदबुद्धि हैं, मानसिक रूप से विक्षिप्त नहीं हैं और ऐसे में वो भूलवश पाकिस्तान की सीमा में प्रवेश कर गया। उसके बाद परिजनों ने इधर उधर ढूंढा, साबिर नहीं मिला तो वो पुलिस के पास गए और उसके बाद बीएसएफ को इतला दी। फिर पाक रेंजर्स के साथ मीटिंग हुई और उसमें यह तय हुआ कि साबिर पाकिस्तान आ गया और साबिर कराची पाकिस्तान की जेल में भी रहा। इस पूरे मामले को लेकर अब 32 महीने बाद साबिर अपने घर लौटने वाला है और जैसे ही ये खबर उनके घर वालों तक पहुंची तो घर के लोग, उनके परिजनों में एक खुशी की लहर है कि जो साबिर 32 महीने पहले पाकिस्तान चला गया था वो अब वापस अपने घर आ रहा है। तस्वीरों में आप देख पा रहे हैं कि साबिर का जो अभी है वो पूछताछ की जा रही है। अलग-अलग सुरक्षा एजेंसियां जांच पड़ताल करने के बाद उनके परिजनों को सुपुर्द करेंगे। अभी फिलहाल साबिर जो है वो पंजाब में है और अगले एक दो दिन में वो अपने घर आ जाएगा।